Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, आज का दिन तुम्हारे लिए बहुत ही शुभ होने वाला है। तुम्हारे जितने भी नेक कर्मों का फल है, आज तुम्हें ज़रूर मिलेगा। काफ़ी समय से तुम बहुत उदास चल रहे थे ना, लेकिन अब खुश हो जाओ, क्योंकि जब ऊपर वाला तुमसे कुछ वापस लेता है तो उदास मत हुआ करो, क्योंकि वो तुम्हें कुछ बेहतरीन देने के लिए ही तुम्हारा हाथ खाली करता है। परमात्मा की रजा में रहना सीखा करो, दुनिया से जीतने की कोशिश ना किया करो। कोशिश करनी है तो ये कोशिश किया करो कि मालिक तुम्हारे कर्मों से खुश रहे। जो भी तुम्हें जीवन में कुछ बुरा लगता है उसे त्याग दो, चाहे वो विचार हो, कर्म हो या फिर कोई व्यक्ति। अच्छा सोचो, अच्छा सुनो और अच्छा करो, क्योंकि हम जो भी सुनते हैं, सोचते हैं, वैसे ही हम बन जाते हैं। इसलिए मतलबी और बुरे व्यक्तियों से दूरी बना लेने में ही भलाई होती है। रिश्ता कोई भी हो, कितना भी खास क्यों ना हो, अगर रिश्तों में कदर नहीं है तो चुपचाप पीछे हट जाना चाहिए। तुमने पूरी अपनी तरफ से कोशिश करी है रिश्तों को बांधे रखने के लिए, लेकिन मेरे बच्चे, सोच सोच का ही फर्क होता है। समझदार व्यक्ति सोचता है कि इज्जत बनी रहे सबकी, इसलिए चुप रहता है, वो पलट कर जवाब नहीं देता। और मूर्ख व्यक्ति सोचता है कि मुझसे डरते हैं इसलिए चुप हैं। चुप रहकर जो तुमने रिश्ते संभालने का प्रयत्न किया है, ये तुम्हारे संस्कार ही हैं। जिसने जो सोचना है उसे सोचने दो। तुम सही हो तो तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ये दुनिया है, ये तुम्हें तुम्हारे जीवन के आखिरी पल तक आजमाती रहेगी, नहीं बख्शेगी। अगर कोई तुमसे दो कदम पीछे हटे तो तुम दुखी मत होना, तुम उससे चार कदम पीछे हट जाओ, लेकिन खुद को कभी भी फालतू मत बनाओ। और हाँ, थोड़ा अपनों से भी बचकर रहा करो, क्योंकि उन्हें बाहर वालों से भी ज़्यादा पता होता है कि इसकी जड़ें कहाँ से कमज़ोर है और कहाँ से काटनी है। गैरों को तो किसी भी बात का भेद नहीं मालूम होता। कई लोग किसी के साथ बुरा करके बहुत खुश होते हैं। उनको लगता है कि मानो उन्होंने कितना बड़ा मुकाम हासिल कर लिया हो, लेकिन उन्हें यह नहीं मालूम कि आप जैसा करते हैं आपके सामने वो ज़रूर आता है। आपके कर्म आपके पास घूम फिरकर वापस ज़रूर आते हैं। भगवान की लाठी में बड़ा जोर होता है। जब वो आपके कर्मों का बदला लेगा ना, तब आपके कर्मों का हिसाब होगा, तो उसे ब्याज सही चुकाना पड़ेगा। इसलिए किसी के साथ उतना ही बुरा करना चाहिए जितना कि आप खुद बर्दाश्त कर सको। किसी को उतने ही दुख देना, दर्द देना जितना कि आप खुद सह सको। तो यदि कोई आपको दुख दे रहा है, कष्ट दे रहा है जीवन में, तो आप चुपचाप रहकर तमाशा देखिए और फिर देखिए कि वो परमात्मा आपका हिसाब, आपका इंसाफ कैसे करता है। तुम्हारे साथ वो ईश्वर न्याय ज़रूर करता है। और मैं ही तुम्हारे लिए सब कुछ हूँ और मैं तुम्हारे साथ कभी भी नाइंसाफ़ी नहीं होने दूंगा। तुम्हारे साथ न्याय ज़रूर होगा मेरे बच्चे। हौसला रखना, कभी भी हिम्मत मत तोड़ना अपनी।
उन लोगों की वजह से अपने आप को कमज़ोर मत होने देना, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हमेशा हूँ। इस बात का ध्यान रखा करो। और जिसके साथ मैं हूँ, उसको जीवन में किसी भी चीज़ की मैं कोई कमी नहीं होने दूँगा। मैं तुम तक कोई आँच नहीं आने दूँगा। बेफिक्र होकर अपना जीवन जियो। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है। तुम्हारे जीवन में ढेर सारी खुशियाँ आने वाली है। देखना आज से तुम्हारे अच्छे दिन शुरू हो गए हैं। तुम्हारा भविष्य बहुत ही ज़्यादा उज्जवल है। बेफिक्र होकर जीवन जियो। मैं साथ खड़ा हूँ। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।